हेलो दोस्तो हमार यूट्यूब चैनल पीभी लोफट टेक में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको बताने वाज़ो पीटे जो दोस्तो लगने का सही तरीका दोस्तो जो कि सभी कंपोरों चेक करके आपको लगना आई तो आपका आई जी पीटेक उटन आपको वीडियो तो कि एज़िए देख़்ें दूसतो दोसों के उपपर अपनी 206, 207 असे एसे से विल्टे सहर रहा है मतलब जो डुस्तों अपनी तो दोस्तो जो voltage आपके हो एक दोस्तो इस induction के अंदर SMT package में दोस्तो फ्यूज लगा होता दोस्तो उसके आगे नहीं आ रहे हैं मतलब दोस्तो जो फ्यूज यह हो ट्रीप है तो दोस्तो अभी इसके अंदर में आपको जो अपने इंडेक्शन में दोस्तों रेगुलर जो जो फ्यूज यूज होता है 10 एंपेर का वो के से लगने वो बता हूं तो लगा कि मैं आपको दिखा था हूं तो दोस्तों यह देखे हैं फिल लिखा है तस भारे पॉइंट 5 एंपेर ओके दोस्तों जो कि आप देख सकते जो कि ट्री बुज़े दोस्तों क्या हो सकते ओके तो इसको थोड़ा सा शोल्डर कर लेता है दोस्तों में फिर फ्यूज शोल्डर करके अको दिखा दो दोस्तो इस जो फ्यूजें हो अपनी इंडक्शन में यूज़ होता है रेगूलर जो की एसे पागेज में ने आती है उसके अंदर यूज़ होता है तो दोस्तों इसका जो एक लेग है वह हम जहां पर इसी सप्लेइन होता है वह आप पर एक वाले पॉइंट पर शोल्डर कर देते हैं दूसरा लेग दोस्तों जो कि दोस्तों फ्यूस का ट्रैक जासे कटा है जो कि अपने एक डाउड और एक जो बिरिज रिक्टिपार डाउड है दोस्तों उसको एक जो ट्रैक जाता है उस पर शोल्डर कर देंगे ओके दोस्तों तो मतलब अपना जो सब लेग फ्यूस पर से हो जाएगा और उसके बाद मैं आपको सीरीज में फर इसे चेक कर आके दिखाता हूँ इस देखे दोस्तों शोल्डर कर दिया है आपको जो भी इसमडी पैकेज का तो दोस्तों फ्यूस एक ट्रिप होता है तो आपको एक फ्यूस इस टाइप से लगा सकते जो कि दोस्तों आप जो आप इंडेक्शन में लगाएंगे तो नीचे से जगा होने चाहिए फ्यूस थोड़ा सा दोस्तों हाइट मतलब बड़ चाहती इस लगाने से ओके दोस्तों तो इस इंडेक्शन के अंदर जगा है तो कोई दिक्कत नहीं यहां तो उपर से भी आप अन्मेश और से जो उस को सेकुल फोड़ फोड़ टो चाहंस नहीं है तो अब आ इसका इक आप मड़ने सान शेक करते तुरी जो जो डो टो व羅 कर डिक अभी स्क्रियों वे चैंख करेंगे लिए देखे दोस्तो फुल श्र टिंग बता रहें डोस्ता इही 맞ते वह जूब के घेट पे पे गेट से खलेक टर पर अगेट पेसे इमेटर पूरा शॉल्टिंग बता रहे तो अभी इसके अंदर अपने को पता चल गया है तो चलिए इसको भी खोलते है आज जो दोस्तो आप वीडियो देखेंगे तो मैं आपको बारिक बारिक चीजे समझाने वाला हूँ जो कि दोस्तो आइजी बीटी उडने की आप देखेंगे नहीं खाली कोई भी वीडियो दोस्तों में एक स्कीप नहीं कर रहा है जो होगा आपके समने हो रहा है ओके दोस्तों एक दो स्कुरू रहते हैं एक आजी बीटी बार एक प्रिजेक्टे बाट का एक खोल लेने है तो आप जड़तों जानते होंगे वह कैसे खो है देखें दोस्तों आप एसलिड़र करोंगे कि देखे दुस्टों का बिखे रिव मियस नरां इंड तों оф न मचान फूरे पर अंदर मिलांड लगाने वाले दोस्टों सो एदेखे दोस्टों अपने को कया करने इसको री शोलडर करने छोड़ा सा फेर करने तो अब कासरण आयों करने आप 20 जो तो just जो कि दोस्तों कलेक्टर की एक्स्टर लेगी दोस्तों उसको काट देंगे जो कि IGBT आसानी से निकल जाए तो भी दोस्तों निकल जाएगा बारे बारे आपको थोड़ा सा हीट करने और नीची से IGBT को निकल नाए ओके दोस्तों देखे दोस्तों इस तरह से निकल जाता है बहुत आसनी से आपको कुछ भी इसके अंदर जो कि पॉम्प आता दोस्तो डिश्धॉल्डरिंग पॉम्प या तार चुवाती दोस्तो उसका कुछ डोरोत ने पड़ती यूज करने की इससे ही दोस्तो ऑसे दे दे दके निकल जाता है बारी बारी सबको हीट देने और नीचे से कीछना है दोस्तो तो निकल जाएगा ये देखे दोस्तो बहुत आसानी से निकल गए यह देखें दोस्तों है हमारे पास ओरिजवेझनल IGBT 25CN 120 nem तीजी कंपनी का ओक्राइच को सबूनिक का OK दोस्तों केजीटे का ओरिजवेझनल आता है IGBT TGA का ओरिजवेटे का ओरिजनल नरे varsag are किजेश Celies इसके नंदर आप कौन सभी IGBT लगाए तो यह सभी जो थोड़ा शोल्डर बचाए हो निकल लेना है और जो आईजीबिटे दोस्तों पहले आपको उस पे जो की दोस्तों हीटसिंग कंपाउंड लगाना है इभी में आपको लगा के दिखा दाओ और उससे पहले आपको जो हीटसिंग हो आच्छे से दोस्तों उसकी सफाई कर ल कर लेकिं है कि इसकेट लिए दोस्तों उसी सब से अपको फेट कर लेंगी जो कि दोस्तो 25 N 120 IGB आता दोस्तो 25 A करेते हैं और 15 N 120 IGB आता दोस्तो 15 A करेते हैं देकिन अपनी दोस्तो इंडक्षन साथ से ज़्यादे नहीं लेती तो आप 15 N भी लगा सकते और 25 N भी लगा सकते तो कोई दिकत नहीं यह देखें दोस्ते हीट सी कमपाउंड है, आपको IGBT से IGBT पे अच्छे से लगाना है, जो कि आपकी जो IGBT के हीट है दोस्तो हो, हीट सिंग के अंदर अच्छे से ट्रांसफर हो, और IGBT जादा हीट ना हो, और आगे बताने वालों में दोस्तो आपको और और क्या कमपोन आपको चेक करने हैं, उससे जो आपका IGBT चल्दी उढ़ने के कमपाउंड ने आएगे दोस्तो, जो कि थोड़ा हीट सी कमपाउंड है दोस्तो, प्रीज रेक्टिब आउट पे भी लगा देना है, अभी दोस्तो इसको IGBT को सबसे पहले आपको हीट सिंग में कस लेना है दोस्तो और फिर शोल्डर करना है, तो दोस्तो प्रोपर शोल्डर हो जाएगा और जोस्तो आपका भी पहले शोल्डर कर देंगे तो जो कि शोल्डर है दोस्तो, जो शोल्डर तो हो जाएगा दोस्तो, लिक्विन जो हीट सिंग कमपाउंड अपने लगाए वोच्चे से मत कि इमीटर पे शौर्टिंग बता रहें ओके दोस्तो और जो कि अच्छ वाला इजबीटे वह चेक रहते हैं दोस्तो शाड़े चारसु के करीज रीडिंग देखाएगा दोस्तो जो की पलस वाली लीडे दोस्तो आप का पर रखने आपको ऑईजबीटे के इमीटर पे ओके द दोस्तो दोस्तो भी में इंडक्शन आपको आन करके दिखाता हूँ क्योंकि मुने आईजीबीटी निकल दिया तो जो भी दोस्तो शॉर्टिंग यो भी निकल गई है देखे दोस्तो इंडक्शन जो आन हो चुकी है तो मतलब जो अपनी इंडक्शन के अंदर प्रॉब्लम आईजीबीटी गई था दोस्तो जो की उसके पूल शॉर्टिंग बता रही थी अब कर दोस्तों आपको होल्टेस का चेक करने जो कि दोस्तों तीन सोल्ड बन रहे हैं कि निफ चेक करने ओके जूट फिकर दाओड के प्लस वाली पॉइंट पयाओर माईनस वाली सब्सक्राइब करने हैं एक देखें दोस्तों 25 बैसे बन रहे तो कोई धिकश नहीं और इसी वल्स अपने कि इतने हैं दोस्तों 262 साथ है तो उसे आपका सुवल्ट प्लस बनेगा दोस्तों 15-15 वल्टेश का डिफ्रेंस रहेगा तो कोई दिकश नुए कें सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो Is किया उइस कें होअब ने मिलने चाहिए उपके होना है लुक्ख मिले दोस्तों तों आपका जो ट्रांसिस्टर रहते कि अपको मैं वापकी वां परफ लुक्ष मिलेंगे जो बहुत अभिमिलेब्स तून्द करके जो सुलदर करने करना सिरींगैतो जो इंफिर्श यह देखिए दोस्तो इसके अंदर जो SMD Y2 और Y3 ट्राजिस्टर लगे उसके में आपको समझा देता हूँ Y2 मतलब दोस्तो yes पोचासी पाचास और Y3 मतलब yes एससी पाचास जो कि NPM ट्राजिस्टर ही और पोचासी पाचास PNP है दोस्तों multimeter आपको Kontinentर बजार मड्नों में सेट करके दोस्तों उसके base पे आपको positive वाली lead लगानी दोस्तों जोकि 80 पाचास आथा उसके base पे आपको positive वाली lead लगानी है यह देखिए दोस्तों और एक बार collector पर चेक करना है 700 लेके 7.60 तक आपको reading दिखाएगा और एक बार आपको कहाँ पर चेक करना है collector पर जो कि opposite आप लगाँगे तो reading नहीं बताएगा मतलब उपना जो transistor विल्कुल सही रहेगा जो कि SMD transistor इसे ही चेक करना होता है आपको और आपको NPN, PNP पर इस पर पता चल जाएगा दोस्तों जो कि NPN transistor होगा दोस्तों वो आपका base से positive lead लगाने से collector पर शाड़ो 700 और आपका जो emitter उस पर शाड़ो 700 बताएगा तो जो आपका transistor रहता दोस्तों वो NPN ने SMD का अंदर आपको भाइचाने में दिक्कत नाओ इसके लिए में बता दोगो यह देखे दोस्तों यह देखे दोस्तों यह PNP transistor हो कि दोस्तों तो यह देखे दोस्तों विल्कुल सही अपनी रिडिंग बता रहा है दोस्तों तो यह से आपको चेक करना है NPN और OPNP भी ऐसे आप पता करेंगे ओके दोस्तों और एक बार आपको चेक कर लाएना है जो कि output दोस्तों gate पे निकल रहा है कि नहीं जो कि emitter point आपको चेक करना है दोस्तों transistor के emitter point से आपको gate पे एक बार्ष चेक करना है जो आपका बीब बज़ेगा दोस्तो तो आपका जो डेस्टन से दोस्तो यह देखिए जो कि 10 ओम का है हो सही है ओके दोस्तो तो यह से आप पता कर सकते हैं बहुत आसा नहीं से यह देखिए दोस्तो जो कि पहला पॉंट दोस्तो उसका बैसे दूसरा क्लेक्टर और तीसरा इमीटर जासे आपका output हमें दोस्तों आपको क्य Alabama suitable शक्रिकने प्रिशेट दोस्तों इसको भी चेक कर लाता है दोस्तों ग्बाता है हे दोस्तों इतन आइच प्रिशेटスト स्क्यृइद अपना स्पर ब्रबे कर आुको आज आ कि अच्छ पी ती उड़ने के ब्रिज रेक्टिफायर पेसे ग्राउंड मिल रहे के नहीं दोस्तों ब्रिजेट को भी चेक कर लेना है तो कि दोस्तों कुछ इंडाक्शन के अंदर 1K के रिजिटेंस से मिलती है तो आपका जो रिजिटेंस दोस्तों 1K बताएगा तो कोई दिक्कत नहीं रहेगे आपको IPT लगना है ओके दोस्तों तो जो कि आपके आई चीबी ट्यूब ने आपके ब्लक्राइब दोस्तों कि की दोस्तों मैंने अपना वी डोस्तों थोड़ा लंबा हो गया ज़रू लेकिन मैंने दोस्तों बिल्कुल कुछ स्किप्ट नहें किया इसके अंदर जो यह दोस्तों आपके सामने दिखा रहा हुआ मतलब आपको आपको आचके से समझ मैं इसके लिए पिसके लिए और भी दोस्तों आपको लेग़ु सीशे बसे करके इसको इंदर डालना है इदे केसी और आपका जो बिरीज रेक्टर भाय का दोस्तों जो स्कुरूए हो कसना है अच्छे से बिल्कुल मजबुत आपका बठना चाहिए यह दिखें दोस्तों क्योंकि दोस्तों बहुत अपने भाई लोगे दोस्तों जो कि IGBT उनके पास से बहुत उड़ने के उनको कुलेंट आती है एक वीडियो कर रहा हूं जो जाक कि उसकी सबसे आपको फिर क्वास ने इसके लिए मैं ने पूरा वीडियो यहां पर बन है दोस्तों के आपको IGBTrule ओर इजिस नल, जोने के बाद भी दोस्तों जो की ऊड़ता है दोस्ता इंडाकिशन तूरंद चालू करने के बाद दोस्तों शॉर्ट हो जाता है तो उसके लिए मैं यह वीडियो कर रहा हूं तो देखे दोस्तों अभी आप मैंने जो यह ब्रीज रेक्टर पायर का जो स्कुरू एक कस दिये है यह देखे है तम मजबुती से टाइट कर लेना है और आखिर में दोस्तों जो एक स्कुरू बाचा है उसको टाइट करेंगे तो बिल्कुल मजबुत बेट जाएगा और उसके बाद आपको शॉल्डर मारना है अभी मैं आपको मार के देखा दो शॉल्डर रोके यह के दोस्तों के वाली उसको मूड़ देया तो भी चलेगा और फिर शॉल्डर किया तो भी चलता है जंब लंबी होगी तो थोड़ा ता मूड़ दीया थी चलता है विधोस्तों एह देखे आच्छे से शोल्डर करने आपको हिद्ध मुझबूत इसे शोल्डर करेंगे तो बिल्कुल अपने जो आजी बीटिक हुडने के कंप्लेट है दोस्तों बिल्कुल ने आएगे यह देखिए कि देखिए दोस्तों एदमों के भी शोल्डर कर दिया कंपनी जैसा विल्कुल ओके दोस्तों आप यह से कर सकते हैं और जो एक्स्ट्र लेगे दोस्तों काट देनी आपको कि और दौस्त आपको मैं जो हे एक चीज बताना भूल गया जो कि 12-6 का जो दुस्तों केपेसेटर्य उसको कैसे चेक करना है तो चले दौस्तों चेक करआए कि दिखाता हूँ इसका एक दोस्ते एक लेगे जोस्तों बाहर निकल लेता हो अभी जो कि मैं भूल गया था जो आपको IGBT लगाने के पहले आपको चेक कर लेना होता है ओके दोस्तों तो जो कि आपको बाहर निकलने के फिर जब उतने पड़ेगी ओके दोस्तों IGBT निकलने के बाद तूरंत आप इसको चेक कर लेंगे मुल्टिमेटर से अब भी में आपके लिए एक जो दोस्तों एक लेक इसका बाहर निकल लेता हूँ फिर इसको चेक करके दिखा दाओ क्योंकि यसे लगे लगे दोस्तों चेक ने होगा जो कि दोस्तों खराफ होगा तो IGBT तूरंत शॉटकर डलता है इसके लिए इसको चेक करना बहुत रहता ह है तो चले करके दिखा दाओ इसको चेक भी आपको मल्टिमीटर से हो जाता है यह वाला खाली आपको मल्टिमीटर होना चाहिए दोस्तों जो कि दोस्तों साधे वाला मल्टिमीटर होगा तो उसके चेक ने होगा आपको क्या करना होता है जो कि दोस्तों यूप पे आपको स तो दूसरा नई वालों भी चेक कर वाता हूँ उस पर इतनी बताए दोस्तो जो कि आपको दोनो लिड़ पे आपके हाथ नहीं लगा नहीं लगा ना कि आपके हाथ की रीडिंग दिखाने लगा ओके दोस्तों काले आपको उपर के ऊपर चेक कर लेने जो कि दोस्तों 0.1 और 0.2 बताएगा तो दोस्तों आपका जो कि पर से टारी विर्कुल सही रहेगा और कई फटा तो नहीं दोस्तों भी चेक कर लाने कई से फूल गया होगा तो भी खराब रहता है जो कि आपके पास मल्टिमेटर ना हो तो वेसे भी आप चेक कर लेंगे तो दोस्तों आपका जो आईजबी ट्यूडनी की कंप्लेट है दोस्तों बिल्कुल नहीं आएगी तो इसको अच्छे से शोल्डर करना है फिर से इसको दूसरा जो लेगे दोस्तों भी अच्छे से रिशोल्डर कर देता हूँ जाकि एद्दम वजबुत हो जाए अई देखे दोस्तों एक तम दिल्कुल अभी ओक्की हो चुका है चले अभी इसको दिखाता हूँ मैं आपको अगा इंडेक्शन अपने लोड ले रहे के नहीं दिखाता हूँ आपको तो चले दोस्तों भी चेक करते हैं तो दोस्तों फीरीं दिखिए उन कर दी तो इसको पिट करते है मने अपको दीखाता हूँ जो कि यहसी लोड देदोंगा तो दिक्कत आएगके इसके तो इसको कि का इंड़ेक्शन के अंदर फीट करता हूं फिर आपको हिट करके दीक्षा दाओ पार इस देखें दोस्तों वह इंड़क्शन है आपड़ेक सकते है वैपatas लइंसीब्रेक डीखें शेले इसको मैं अब कि आपको हीट करके दिखा दाओ कि इसको दोस्तों सीरीज पर देंगे कि देखें दोस्तों बॉल्प अपना ग्लो करने लगा है अभी इसको डारेक्ट करेंगे तो पानी अपना हीट होड़ने लगेगा ओके दोस्तों कि गदेखें दोस्तों पान अपना उबलणे कि लग चुका है तो जो अपना हीट कान होथा दोस्तों इद्द के थो आप ड़िये अभी उबल रहाए है तो दोस्तों हमाई वीडियो आपको अच्छा लगाओगा तो वीडियो को एक लाइक भी कर दीजे ओके दोस्तों तो आज की वड़े में इतना ही मिलते अगली वीडियो में तब तक इलिए जैहिंत वंदे मात